Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक की। cbsE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिसेस के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। सो, आज हम क्या करने वाले हैं, न्यू चैप्टर हमारा स्टार्ट होगा हिस्ट्री सेक्शन का, ठीक है। चैप्टर का ओवरव्यू देखेंगे, introduction देखेंगे। चैप्टर क्या है, the making of regional culture. क्या है, रीजन यानी कोई एरिया, कोई जगह, प्लेस वाइज है ना, हम बोलते हैं ना ये अलग रीजन के हैं, वो अलग रीजन के, तो ऐसी रीजनल कल्चर अलग अलग जगह के वो हम देखेंगे, ठीक है। क्लियर है, रेडी हैं आप? तो उसका chapter overview और introduction हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आप क्या कर दो, जो मैं हमेशा कहती हूँ, पहले तो आपको क्या कर देना है, लाइक शेयर करो, जल्दी जल्दी से लाइक शेयर कर दो, ठीक है, फटाफट से भाई लाइक शेयर कर दो। क्या करना है, फटाफट से लाइक शेयर कर दीजिए, लाइक एंड शेयर, ठीक है। ये है हमारा चैप्टर हमारे सामने। मैंने चैप्टर का मीनिंग आपको बता दिया, क्योंकि सबसे पहले चैप्टर जो हमें टाइटल दिया रहता है, जो चैप्टर का नेम है, पहले वो समझेंगे तभी तो बाकी चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी। तो क्या है भाई, introduction देखेंगे पहले कि चैप्टर क्या कह रहा है। चैप्टर है हमारा the making of regional culture. तो क्या है, किस चीज़ के बारे में बात हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, वो हम देखेंगे। The Cheras and the development of Malayalam, Cheras के बारे में देखेंगे और कैसे जो है मलयालम, आपको पता ही है मलयालम क्या है, पता है ना, कैसे इसका विकास हुआ, कैसे डेवलपमेंट हुआ, वो देखेंगे। The Rajputs and traditions of heroism, फिर राजपूत्स के बारे में थोड़ा सा, और जो उनके परंपराएं चली हीरोइज्म, भाई राजपूत का तो फिर नाम हमें पता ही है, फिर राजपूत अलग ही लेवल उनका रहता है उस टाइम पे, है ना, था। तो राजपूत्स के बारे में देखेंगे, उनके ट्रेडिशंस के बारे में देखेंगे। Painting for patrons, the tradition of miniature, फिर जो एक ट्रेडिशन आया था एक उस टाइम पे, ट्रेडिशन कह सकते हैं, परंपरा थी मिनिएचर की। वो मिनिएचर होता क्या है, आप सोचोगे मिनिएचर मिनी यानी छोटा कुछ, लेकिन क्या उसी बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। पेंटिंग्स के बारे में, किसकी पेंटिंग, पेट्रन्स, मतलब वो लोग होते हैं ना जो रिच लोग होते हैं, फिर दूसरों की हेल्प करते हैं इस तरीके से, ठीक है, क्लियर हुआ। फिर उसके बाद हम क्या देखेंगे, किसके बारे में जानेंगे, बंगाल के बारे में जानेंगे, अ क्लोजर लुक किसके बारे में, बंगाल के। फिर पीर्स एंड टेम्पल्स, पीर्स के बारे में देखेंगे और मंदिरों के बारे में, टेम्पल्स के बारे में देखेंगे। तो बेसिकली कहाँ कहाँ किस किस एरिया के रीजनल कल्चर, मतलब क्या क्या भाई चीज़ें रही है। हम क्लासिकल डांस के बारे में देखेंगे, हम बंगाल का देखेंगे भाई उनकी डिश क्या वो खाते हैं, क्या परंपराएं हैं, ये सारा सब कुछ इस चैप्टर में होने वाला है, ठीक है। उसके बाद जैसे कि हमेशा जो हम करते हैं ncert सॉल्यूशंस, फिर multiple choice questions, most important question, then हम करेंगे चैप्टर का कंप्लीट रिवीजन। क्लियर, ठीक है ना, कोई टेंशन कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं है। चल One of the commonest ways of describing people is in terms of the language they speak. अब हम क्या देख रहे हैं, रीजनल कल्चर। हम बोलते हैं ना अरे ये तो गुजरात रीजन का है, ये गुजराती बोल रहा है, वो तो पंजाब रीजन का है, पंजाबी बोल रहा है, वो साउथ रीजन का है, साउथ इंडियन मतलब साउथ की लैंग्वेज बोल रहा है, मलयाली, मलयालम, तेलुगु, जो भी, तमिल, है ना। तो सबसे कॉमन बोल रहे हैं, one of the commonest way of describing people. अगर हमें किसी को डिस्क्राइब करना है तो कॉमन वे क्या है, is in the term of language they speak. जिस भाषा में वो बात कर रहे हैं, जिस भाषा में वो बोल रहे हैं, कौन सी लैंग्वेज वो बोल रहे हैं, उस वे में हम क्या मतलब डिफाइन कर सकते हैं, बता सकते हैं, ठीक है, कि भाई हाँ ये इंसान यहाँ का, ये इंसान वहाँ का, इस तरीके से। तो one of the commonest way of describing people is in terms of the language they speak. अब हम देखेंगे चार लोग बात करें, कोई पंजाबी में बात कर रहा है, कोई तमिल बोल रहा है, तो आप यही बोलोगे ना अरे वो तो पंजाब, पंजाब से होगा। हमने एक, एक अपनी तरफ से कह दिया, भले वो रहा जहाँ रहता है वहीं उस स्टेट में होगा, उस शहर में होगा, लेकिन पंजाबी बोल रहे तो हम कह सकते हैं हाँ भाई ये पंजाबी है। वो गुजरात, गुजर, गुजराती बोल रहे थे, हाँ वो गुजराती है। समझ में आ जाता है इतना हमें। When we refer to a person as a Tamil or an Oriya, this usually means that he or she speaks Tamil or Oriya and lives in Tamil Nadu and Orissa. जैसे कि मैंने बताया, हम क्या करते हैं वो पर्सन को, हमने देखा अरे वो तो तमिल लैंग्वेज बोल रहा है, अरे वो बंदा तो उड़िया लैंग्वेज बोल रहा है, तो इससे हमारा मतलब ये रहता है कि वो, वो ही और शी, वो लड़का हो या लड़की, औरत हो या आदमी, जो भी है, बोल रहे हैं तमिल या उड़िया, है ना, तो क्या है मतलब वो, वो लैंग्वेज बोल रहे हैं, यानी वो उस कल्चर के, है ना। साथ में या तो वो तमिलनाडु में रहते हैं, अगर वो तमिल बोल रहे हैं तो तमिलनाडु में रहते हैं, अगर वो उड़िया बोल रहे हैं तो उड़ीसा में रहते हैं, ठीक है। तो हमें बोल रहे हैं ना, अगर हम किसी पर्सन को रेफर कर रहे हैं कि अरे वो तो तमिल पर्सन है, वो तो उड़िया पर्सन है, that means वो तमिल और उड़िया लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, और तमिल पर्सन है तो तमिलनाडु का है, उड़िया, अ, बोल रहे हैं तो यानी उड़ीसा का है। ऐसे ही हम रेफर करते हैं। सबसे कॉमन तरीका हमारा यही है, किसी के भी बारे में हम अगर उसको पता करने का, उसके बारे में बताने का। We also tend to associate each region with distinctive kinds of food, clothes, poetry, dance, music and painting. Even हम ये भी कहते हैं, हम ये कहते हैं ना कि अरे गरबा हो रहा है, जैसे हम अगर बोल रहे हैं क्लासिकल डांस में तो चलो ये नहीं है, लेकिन अगर हम जस्ट रेफरेंस के लिए बता रही हूँ गरबा हो रहा है तो हम ये बोलेंगे अरे गुजराती होगा, भांगड़ा कर रहा है अरे पंजाबी होगा, गिद्दा कर रहा है तो पंजाबी होगा, ऐसे ही बोलते हैं हम, ऐसे ही बोलते हैं ना। We also tend to associate each region distinctive kind of food. जैसे हम बोल रहे हैं अरे वहाँ तो फिश वगैरह बड़ी फेमस है, माछा भात बोलते हैं ना, माछा झोल, बंगाली लोग, तो हम बोलते हैं अरे बंगाल की डिश है। हम बोलेंगे छोले भटूरे, छोले कुलचे पंजाब की डिश है ना, हम बोलेंगे डोसा इडली वगैरह तो मतलब साउथ इंडियन डिश, ऐसे ही पता करते ना, ऐसे ही करते ना, ऐसे ही बताते ना। या क्लोथ्स, कपड़ों को देख के, पटियाला सूट पहन रहे तो अरे पंजाबी है, है ना, ये सब देख के हम बोलते हैं। अगर कोई जैसे बंगाली उन लोग साड़ी पहनते हैं अलग टाइप की, उनका रहता है कुर्ता वगैरह इस तरीके का रहता है, तो अरे वो बंगाली है, ऐसे ही हम पता लगाते हैं, ठीक है।
पोइट्री, किस किस्म की पोइट्री वो यूज़ करे, डांस फॉर्म कैसा है, म्यूजिक कैसा है, पेंटिंग किस टाइप की, तो उसके अकॉर्डिंग हम रेफर करते हैं कि हाँ ये पर्सन ऐसा है, ये पर्सन इस ये रीजन का, इस एरिया का है, पंजाब का है, गुजरात का है, महाराष्ट्र का है, है ना, या नॉर्थ का है या साउथ का है, ईस्ट साइड का है। Sometimes we take these identities for granted and assume that they have existed from time immemorial. कभी-कभी हम क्या करते हैं, कभी-कभार हम इन चीज़ों को कैसे लेते हैं, इन आइडेंटिटीज को फॉर ग्रांटेड, हल्के में हम ऐसे ले लेते हैं कि यार इतना ऐसा क्या है, and assume that they have existed from time immemorial, है ना। हम मतलब हमें जब दिख रहा है, हम कह रहे हैं कि कोई अलग लैंग्वेज बोल रहा है, तो यानी वो अगर गुजराती बोल रहा है तो गुजराती, अ, लैंग्वेज बोल रहा है तो यानी गुजरात से होगा, गुजराती होगा, पंजाबी लैंग्वेज बोल रहा है तो पंजाब से होगा, पंजाबी है। तो इस तरीके से हम क्या उसको इतना ज़्यादा चीज़ों को लेते नहीं, फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, ठीक है, और हम सोचते हैं वो इमेमोरियल टाइम का है। क्लियर? चलो। However, the frontiers separating regions have evolved over time and in fact are still changing. हमें बोल रहे हैं however, जो फ्रंटियर्स है सेपरेट कर रहा है रीजन्स को, है ना, अलग-अलग रीजन्स को, इवॉल्व ओवर टाइम, टाइम के साथ, वक्त के साथ इवॉल्व हुआ है, पहले से नहीं था। And in fact are still changing, even अभी भी चेंज हो रहा है। हम बोल रहे हैं ना कि अरे गुजरात रीजन है, पंजाब रीजन है, राजस्थान रीजन है, नॉर्थ का रीजन है, ईस्ट का रीजन है, वेस्ट साइड का लगे, साउथ का रीजन है, सेंट्रल इंडिया का रीजन है, यानी भाई कोई बाउंड्री ऐसे डिवाइड कर रही है और जो अभी भी ऐसा चल रहा है। Also, what we understand as regional cultures today are often the product of complex processes of intermixing of local traditions with ideas from other parts of the subcontinent. As we will see, some traditions appear specific to some regions, others seem to be similar across regions, and yet others derive from older practices in a particular area but take a new form in other regions. इस चीज़ से हम क्या समझते हैं? What we understand, इस चीज़ से हम क्या समझते हैं? एज रीजनल कल्चर्स, जो एरिया वाइज हम बोल रहे हैं ना, अलग-अलग एरिया का अपना अपना कल्चर है, अपना अपना ट्रेडिशन है, ठीक है, are often the product of complex processes, एक बहुत ही जटिल प्रोसेस का प्रोडक्ट है ये, है ना, उसका रिजल्ट है हम ये कह सकते हैं। क्या जो इंटरमिक्स हुआ था, जो लोकल ट्रेडिशंस थे, आइडियाज थे, है ना, एक दूसरे के अलग-अलग, मतलब सब कॉन्टिनेंट के अलग-अलग पार्ट से जो मिक्स हुए, इंटरमिक्स हुए, तो उसका एक प्रोडक्ट है, उसका एक रिजल्ट है ये कह सकते हैं, जो कि कॉम्प्लेक्स चीज से बन के आया है। एज वी विल सी, जैसे जैसे हम देखेंगे, some traditions appear specific to some regions, कुछ कुछ जो ट्रेडिशन है, परंपराएं हैं, है ना, कुछ कुछ रीजन मतलब अपने अपने एरिया के अकॉर्डिंग उनके लिए इंपॉर्टेंट होती है, स्पेसिफिक होती है, ठीक है। Other seem to be similar across regions, कुछ कुछ कैसी रहेगी भाई, लगभग सिमिलर रहेगी, मतलब नॉर्थ की अगर कुछ चीज़ें हो रही तो हो सकता है वो साउथ की चीज़ों से सिमिलर हो, मतलब जस्ट रेफरेंस के तौर पे बता रही हूँ।
And yet others derive from older practices in a particular area. कुछ जो प्रैक्टिसेस है वो कैसी आई होगी, जो पुराने टाइम से चली आ रही होगी, है ना, वहाँ से उन्होंने ले लिया होगा, उसको अडॉप्ट कर लिया होगा, अडॉप्ट कर लिया होगा इस तरीके से। But take a new form in other region, लेकिन जो पुरानी जगह से आई है वो नई जगह पे उसने एक अलग फॉर्म ले लिया होगा। हम बोलते हैं ना कि परंपरा पहले ऐसी थी, हम वही परंपरा फॉलो करते हैं, पर लेकिन आज परंपराओं में बदलाव आ गया है, आज चीज़ें थोड़ी सी अलग हो गई हैं, यानी चेंजेस हुए। पहले से ही कुछ लिया गया है, पहले जो सीखा था, सुनते थे, उसी से ही चीज़ें हम देख रहे हैं, सीख रहे हैं, लेकिन अब थोड़ा सा चीज़ें बदल गई हैं। रीजन वाइज या तो स्पेसिफिक रहेगी भाई इस एरिया का अपनी परंपराएं हैं, या कुछ की हमें सिमिलर देखने को भी मिलती कि अच्छा आपके यहाँ भी ऐसा होता है, हाँ हमारे एरिया में भी ऐसा होता है, ऐसा हम बोलते हैं ना। तो बेसिकली हम क्या समझ रहे हैं रीजन्स के बारे में, अलग-अलग एरिया के अपने अपने भाई तरीके हैं, तौर तरीके हैं, ट्रेडिशंस हैं, डांस फॉर्म्स हैं, लैंग्वेजेस हैं, कल्चर्स हैं, ट्रेडिशंस हैं। क्लियर आया समझ में कि नहीं आया? ये सब किसका प्रोडक्ट है? जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर था, जो इंटरमिक्सिंग हुई सब कॉन्टिनेंट में अदर पार्ट की, इसका रिजल्ट है, ये प्रोडक्ट है। ठीक है, आया समझ में कि नहीं आया? हम हमारे देश की बात करते हैं, इंडिया की, तो हमने एक चीज़ देखी है ना, गुजरात में गुजराती गुजराती ज़्यादा मिलेंगे, ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट गुजराती मिल रहे, कुछ उसमें अलग कास्ट के भी हो सकते हैं, पंजाबी भी वहाँ रह सकते हैं, लेकिन गुजरात है तो गुजराती, गुजराती लैंग्वेज वहाँ वही बोलने वाले, सब कुछ ज़्यादा वही समझेंगे। हम साउथ में जाएंगे तो साउथ का है ना, हम पंजाब साइड जाएंगे तो पंजाब का, महाराष्ट्र साइड जाएंगे तो महाराष्ट्र, ईस्ट साइड जाएंगे तो वहाँ का अलग। तो यानी रीजन वाइज हर चीज़ अपनी अपनी स्पेसिफिक उनकी है। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलो, सो, इसी के साथ हमारे चैप्टर का ओवरव्यू और introduction एंड होता है। हम आगे जो है आने वाले चैप्टर में यही सबको आगे फर्दर डिस्कस करेंगे अलग-अलग एरिया वाइज कि भाई कहाँ कहाँ की क्या क्या स्पेसिफिक चीज़ें हैं। जैसे कि हमने chapter overview में देखा ना, चेरास के बारे में देखेंगे, कैसे भाई मलयालम जो है डेवलप हुई इसके बारे में देखेंगे, और भी अदर अदर चीज़ों के बारे में। तो इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं, जैसे कि cbse board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और हंड्रेड परसेंट फ्री अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.